Hello friends, welcome back to our YouTube channel. अभी हम लोग यहाँ पे TCS Tata consultancy service limited की analysis करेंगे और इस वीडियो में देखेंगे आने वाले नेक्स्ट वीक में प्लस जब मंडे को मार्केट ओपन होगा किस तरीके से अपना प्राइस एक्शन पैटर्न दिखाएगा और इसके इंपॉर्टेंट लेवल्स कैसे रहने वाले हैं। डेली टाइम फ्रेम पे अगर आप इसको देख रहे होंगे तो हमारा जो बहुत ही अच्छा ट्रेंड जो फॉलो हो रहा है यहाँ पे, ठीक है, अगर आप ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे तो ये ट्रेंड हम लोग को मिलेगा, अप ट्रेंड में हम लोग को ये शेयर नज़र आएगा। लेकिन शॉर्ट टर्म में हम जब इसको देख रहे हैं तो यहाँ पे मैंने एक और ट्रेंड लाइन बना रखी है, इन दोनों पॉइंट को मैंने कनेक्ट किया तो इससे भी कनेक्ट हो गया एंड पीछे यहाँ पे भी कनेक्ट हो गया, राइट। तो इस तरीके से यहाँ पे प्राइस एक्शन पैटर्न बन रहा है। अभी देखेंगे तो ये प्राइस एक्शन पैटर्न हम लोग को कहीं ना कहीं सामने नजर आ रहा है। अब इसको पूरा करना है प्राइस एक्शन पैटर्न, मतलब यहाँ से ऊपर जाके इसको ब्रेक करना, तब ये प्राइस एक्शन पैटर्न हम लोग को दिखेगा कि ये प्राइस एक्शन पैटर्न तो हम लोग ऑलरेडी जानते हैं। और ये कौन सा प्राइस एक्शन पैटर्न है, तो head and shoulder price action pattern है। अगर यहाँ से ब्रेकडाउन करता है तो इसका वन इस टू वन हम लोग को नीचे निकालना है। तो ऐसे पॉइंट में ये जहाँ से बाइंग हुई है, ठीक है, कहाँ से बाइंग हुई है, थर्टी नाइन हंड्रेड। देखिए पहले मैं इसके गिरने की प्रोबेबिलिटी वाली बात कर लेते हैं, फिर ऊपर वाली प्रोबेबिलिटी दोनों हम लोग बात करेंगे। लेकिन देखते हैं पहले जिस तरीके से हम लोग को टेक्निकली दिख रहा है उसके हिसाब से हमारा कैसे प्राइस एक्शन निकलता है। तो यहाँ पे थर्टी नाइन हंड्रेड से हमारी ये बाइंग स्टार्ट हुई है और इस तरीके से ऊपर की ओर गया है, ठीक है। इसके पहले से ही स्टार्ट हुई है थर्टी फाइव हंड्रेड से, लेकिन यहाँ पे बहुत ज़्यादा ऑलरेडी टाइम स्पेंड कर लिया है, इसलिए ये जो स्पाइक लगा है यहाँ से हम लोग निकालेंगे तो हमारा थर्टी नाइन हंड्रेड का लेवल निकल के आएगा। ओके, हम लोग थोड़ा सा यहाँ पे वीकली टाइम फ्रेम में चले जाते हैं, ठीक है। अगर आप इसके वीकली टाइम फ्रेम का यहाँ पे चार्ट देखेंगे तो अब यहाँ पे अगर आप देख पा रहे होंगे तो ये जो थर्टी नाइन हंड्रेड वाला हम लोगों ने अभी लेवल निकाला, ठीक है, यहाँ से एक बड़ा कैंडल बना था बाइंग का, इसके पहले थोड़ा सा हॉल्ट किया था, तो थर्टी नाइन हंड्रेड से लेके, चूंकि यहाँ पे बड़ा लेवल है और बड़ा शेयर है ये, thirty forty four hundred forty three hundred के आसपास ट्रेड कर रहा है, तो बड़ा शेयर है यहाँ पे। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे एक रेंज बना लेंगे लगभग लगभग थर्टी एट हंड्रेड से लेके, ठीक है, थर्टी एट हंड्रेड से लेके यहाँ पे थर्टी नाइन हंड्रेड का, कहाँ गया हमारा लेवल थर्टी नाइन हंड्रेड का, ओके थर्टी नाइन हंड्रेड का ये हमारा यहाँ पे एक जोन बन जाएगा और इस ट्रेंड लाइन का भी सपोर्ट इसी जोन के आसपास देखने को मिलेगा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं इस ट्रेंड लाइन का भी सपोर्ट यहाँ पे हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो अभी क्या हो सकता है, फिलहाल यहाँ पे अगर नीचे की ओर गिरता है तो इस ट्रेंड लाइन पे जब सपोर्ट मिलेगा, ऑलरेडी यहाँ पे क्या हुआ है, one time, two time, three time, four time, ठीक है, यहाँ पे इसने सपोर्ट लिया है, तो फिफ्थ टाइम अगेन यहाँ से सपोर्ट लेके ऊपर जाने की प्रोबेबिलिटी हाई होगी। क्यों हाई होगी? क्योंकि ऑलरेडी अप ट्रेंड में है, ठीक है, यहाँ से एक अच्छा प्राइस एक्शन पैटर्न बनाया, फिर से आके ट्रेंड लाइन पे अगर यहाँ पे सपोर्ट ले रहा है तो यहाँ से ऊपर ही जाना चाहिए और ज़्यादा नीचे जाना नहीं चाहिए इसे, जिस तरीके से इसके फंडामेंटल और जिस तरीके का स्टॉक है, ठीक है। तो यहाँ पे इस लेवल पे एक रिस्क लिया जा सकता है, ऐसा मुझे नज़र आ रहा है। अब चलिए हम लोग रिसेंट जो प्राइस एक्शन पैटर्न है उसे हम लोग डिस्कस करते हैं।
अभी अगर आप इसको यहाँ पे देखेंगे तो एक बड़े कैंडल के बाद इनसाइड कैंडल बना है। क्यों जनरली ऐसा होता है? क्योंकि एक अच्छे ट्रेंड में था, वहाँ से फॉल हुआ, बहुत बड़ा निगेटिव कैंडल बना है, इसलिए यहाँ पे जनरली इस तरीके का प्राइस एक्शन पैटर्न बनता है। अब नीचे हमारे पास कितना स्पेस है अगर हम लोग चेक करेंगे तो आपको एक आइडिया रहेगा। नीचे हमारे पास लगभग लगभग यहाँ पे, यहाँ से ये रैली स्टार्ट हुई है और यहाँ पे एक कैंडल का हम लोग को दिख रहा होगा, तो फोर फोर्टी वन हंड्रेड से लेके forty two hundred, hundred rupees का एक यहाँ पे हमारे पास सपोर्ट जोन है। अगर यहाँ से ही नीचे की ओर आता है तो इसी सपोर्ट जोन से वापस ऊपर की ओर चला जाएगा। ऐसा क्यों होगा? क्योंकि इसके बाद इसके इसके पास पहली बार, मतलब ये हाई लगाने के बाद पहली बार आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे अगर इन पॉइंट्स को मैच करेंगे तो इस तरीके से एक ट्रेंड लाइन निकल सकता है, लेकिन ये जब यहाँ से ऊपर की ओर जाएगा, यहाँ पे प्राइस एक्शन पैटर्न बनाएगा, तब हम लोग कंसीडर करेंगे। अदरवाइज हम लोग इसी जोन से इसके ऊपर जाने की प्रोबेबिलिटी हाई देख रहे हैं। तो अगर यहाँ से सेलिंग स्टार्ट होती है और इसी जोन में ही आता है तो यहीं से ऊपर की ओर चला जाएगा और हम लोग की क्लोजिंग यहाँ पे हो जाएगी। अभी जो प्राइस चल रहा है, ये जो लो है 4250 इसके आसपास। तो नेक्स्ट वीक में इस तरीके का एक कैंडल बन सकता है। अगर ये जो ये इनसाइड कैंडल बना है जो कि 4220 का लेवल है, अगर इसे ब्रेक डाउन करता है तो हम लोग को इस तरीके का एक कैंडल देखने को मिल सकता है, ठीक है, जो कि इसको 4100 से लेके 4200 के बीच में ले आएगा एंड फिर जाके ऊपर क्लोजिंग कहीं ना कहीं दे देगा। तो इस तरीके से एक कैंडल हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं नीचे की ओर। लेकिन क्या हो, ये नीचे की ओर जाए ही ना और यहीं से ऊपर की ओर निकलने लगे। हाँ, तो ये पॉइंट भी डिस्कस करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि हम लोग वन वे मोमेंटम यहाँ पे इस तरीके से जो डिस्कस नहीं कर सकते। तो हमारा अगर ऊपर की ओर लेवल मान लेते हैं, यहाँ पे इनसाइड कैंडल बनाया है पूरे वीक में, ठीक है, तो हमारा लेवल ये हाई है, रिसेंट कैंडल का ये हमारा हाई है, ठीक है। एंड उसके ऊपर ज़रा सा अभी हम लोग थोड़ा सा जाएंगे तो हमारा यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट लेवल आ जाएगा four hundred four thirty four. Four hundred four thirty four इसलिए इंपॉर्टेंट बन जाता है क्योंकि इसके ऊपर अगर आप देखेंगे तो लगभग लगभग इसने 2-3 वीक से ज़्यादा टाइम स्पेंड किया है, ठीक है। 2-3 वीक से ज़्यादा यहाँ पे एक रेंज बनाया था, इसको ब्रेकडाउन किया, कहीं ना कहीं रेंज से ज़्यादा का हम लोग को टारगेट दे दिया और ये जो एक ब्रेकआउट लेवल हुआ करता था यहाँ पे आके सपोर्ट ले रहा है। तो हमने क्या लेवल निकाला है 4100 से लेके 4200 और यहाँ से ये बाइंग स्टार्ट हुई है। तो अगर यहाँ से नीचे आता है तो इसी जोन में से कहीं से भी इसको बाउंस बैक मिलेगा और इस तरीके से ये अंदर आ जाएगा। और यहाँ पे हम लोग एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे इन दोनों पॉइंट को मैच करके, अगर ये नीचे आता है तो, और जब भी ब्रेकआउट देगा तो अगेन इसी जोन में आएगा, तो हम लोग इस ट्रेंड लाइन के लिए यहाँ पे कुछ प्लानिंग कर पाएंगे, ठीक है। और फिलहाल अगर ये ऐसा नहीं होता है और यहीं से जिस पॉइंट पे अभी ट्रेड कर रहा है इसी पॉइंट से ये ऊपर क्यों निकलने की कोशिश करता है, तो एटलीस्ट मैं इसे लगभग लगभग four four forty four hundred thirty one, forty four hundred thirty one के ऊपर जब ये निकलेगा और यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन है, मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन है, ये जब ब्रेकआउट होगा तब मैं इसके बारे में कुछ सोचूंगा। ऐसा इसलिए क्योंकि फर्स्ट टाइम यहाँ से नीचे आया, सेकंड टाइम जाएगा फिर से नीचे आने के चांस हो सकते हैं, ठीक है। हमें पता नहीं है कि अब इस ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट देगा, इसीलिए जब भी ये इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट दे उस समय जाके इसको यहाँ पे, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक आएगा काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेच हो जाएगा, यहाँ से इन लेवल्स के आसपास जाएगा, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेच हो जाएगा, फिर से थोड़ा नीचे आएगा, यहाँ पे कोई ब्रेकआउट लेवल होगा उसके पास सपोर्ट लेगा, अगेन ये ब्रेकआउट देगा। तो इस तरीके से अगर ये काम करेगा तो ब्रेकआउट के आसपास अगर हम लोग कुछ प्लान करेंगे तो हमें एक अच्छा रिस्क टू रिवार्ड रेशियो मिलेगा, यहाँ पे रिस्क थोड़ा सा कम होगा। लेकिन अगर इसके पहले ही कोई पोजीशन बनाते हैं और यहाँ से आके फिर से इस तरीके से नीचे आता है, ठीक है, तो हमारे पैसे कुछ दिन के लिए फंस जाएंगे, हो सकता है हमारा ऐसा हिट कर दे। तो ऐसे सिचुएशन में इस तरीके से मैं डिसीजन लेता हूँ, राइट। तो जो हम लोग को मंडे का प्राइस एक्शन पैटर्न अगर हम लोग को देखना है तो 15 मिनट टाइम फ्रेम पे चलते हैं। 15 मिनट टाइम फ्रेम पे क्या चल रहा है, बायर्स ने बहुत ही अच्छा प्राइस एक्शन पैटर्न बनाया, बट एट लास्ट क्या हुआ, ये नीचे की ओर कहीं ना कहीं आ गया है, ठीक है। ये कहीं ना कहीं अगर हम लोग को नीचे की ओर आ गया है तो यहाँ से हम लोगों को क्या देखने को मिलेगा कि अगर आप यहाँ से देखेंगे तो यहाँ पे एक गैप है, ठीक है। ये जो गैप है यहाँ पे ये लगभग लगभग इन लेवल्स के आसपास 4290 से लेके 4280 10 रुपीज़ का है, और ऊपर से काफ़ी ज़्यादा ऊपर से काफ़ी ज़्यादा इसने सपोर्ट, अ, मतलब गिर चुका है। तो जैसे ही इस जोन में आएगा यहाँ से एक बाउंस बैक देने की प्रोबेबिलिटी हाई है। अगर यहाँ से बाउंस बैक देता है तो इसी जोन में वापस आ जाएगा और इसी जोन में वापस ट्रेड करने लगेगा। तो मंडे को बहुत ज़्यादा फॉल मुझे नज़र नहीं आ रहा है, मुझे लग रहा है 4280 के आसपास आएगा और यहीं से बाउंस बैक हो जाएगा और इस जोन में आके कहीं ना कहीं ट्रेड करने लगेगा और प्राइस एक्शन पैटर्न बनाने लगेगा। लेकिन यहाँ से ऊपर की ओर जाता है और दो तीन बार इस तरीके से नीचे आ रहा है, मतलब it means ये लेवल ब्रेक करने वाला है। ऐसा यहाँ पे सिचुएशन नजर नहीं आ रहा है क्योंकि ये अप ट्रेंड में है, ठीक है। अप ट्रेंड में यहाँ से आएगा तो फिर से ऊपर जाएगा और इसी जोन में यहाँ पे प्राइस एक्शन पैटर्न बनाएगा। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching this video.